तो आपको नेचे डिस्क्रिप्षिन लिंक पिल जागा पहुंपे जाकर देख सकते हैं यहां हम बात करें हैं लिफ्ट इन मार्केट बास्केट अनालसिट एक लिफ्ट का मतलब क्या होता है अगर वेज़ी टेबल ले रहा है तो साथ में मीट पर्चेश कर रहा है तो ऐसे कॉम्बिनेशन को आइडेंटिफाई करना ही क्या कहलाता है लिफ्ट का मतलब क्या हो गया कि एक प्रोड़ेट की वज़ह से दूसरे प्रोड़ेट की भी डिमांड हो रही है एक प्रोड़ेट पर्चेश कर रहा है तो उसके साथ दूसरे प्रोड़ेट भी पर्चेश किया जा रहा है तो वो लिफ्ट कहलाता है लिफ्ट कैन वी कैल्कुलेटर जाईस टूवे और थ्रीवे असोशेशन यानि कि लिफ्ट में तूवे मतलब कि जहां पर हम दो प्रोड़ेट के बीच में असोशेशन को फाइंड आउट करते हैं यानि कि अगर सेरल्स के साथ बनाना भी लिया जा रहा है या फिर ब्रेट के साथ चीज भी लिया जा रहा है तो यह higher lift indicate करता है normally one या one से ज़्यादा होता है तो यहाँ पे affinity होती है याने कि एक product के साथ दूसर product भी purchase किया जा सकता है लेकिन जहाँ पे one से कम lift होती है तो वहाँ पे फिर उस case में chances कम होते हैं कि एक product के साथ दूसर product भी purchase किया जाने तो अगर आपको पता चल जाता है और लिफ्ट जाता है याने कि हायर लिफ्ट है तो उस केस में आपको बहुत तरीके से हेल्प करता है जैसे प्लेसिंग अफ प्रोड़क्त नेक्ष्ट तो इच अदर तो ब्रेट के सामने आप चीज को प्लेस कर दोगे जिससे जो भी प्रोड़क्स कर लेगा तो इससे जो है असानी होती है किस्टमर्स को भी सेल्समी करें होती है दूसरा retailer can package or bundle them together to increase sale of one of the product which has lower frequency of sale यानि कि दो चीज़े हैं अब इसमें से एक sale उसकी कम हो रही है तो आप दोनों को combine कर दो क्योंकि आपको बता है कि इसके साथ purchase किया जाता है तो उन दोनों को combine कर दो bundle कर दो तो उससे क्या होगा आपका sale increase जिसको cross selling में कहते हैं तीसरा कि special deals can be offer to enhance product sale वहाँ पर आप special deals भी दे सकते हो जिससे कि दूसरा product भी purchase किया जा सके उसके साथ तो ये चीज़े आपको देखनी है अनलाइज करनी होती है market basket analysis में तो इससे क्या होगा चौथा option है कि आपको optimizing store layout यानि कि store layout जो होता है कि कहा product कैसे place किया जाना है उसको भी optimize कर सकता है इस तरीके से place कर सकता है कि एक item के साथ दूसरा item आपको visible रहे कि उसको purchase किया तो उसको भी purchase कर लेगा तो ये जो है market basket analysis से ही पता चलता है कि कौन कौन से product है जो normally purchase करता है customer और उसके customer के purchasing pattern को तो वहाँ पर purchasing history को समझा जाता है कि कब कौन सा product हो किस के साथ purchase किया जा रहा है तो lift को यहाँ पर कैसे calculate करते तो आप यहाँ पर देख सकते है formula आपको दिख रहा होगा अब suppose करें कि 1000 transaction जो है एक week में या फिर एक महीने में हुए है जिसमें से 300 transaction ऐसे हैं में कि meat purchase किया गया है और 400 transaction ऐसे जहां पर vegetable purchase किया गया है 200 रहाँ ऐसे transactions होए है जहां पर meat और vegetable दोनों की billing हुई है एक ही bill में तो अब आपको यहाँ पर lift find out करना है तो इसके लिए क्या करना है कि actual number of transaction where meat and vegetable were purchased पहले आप इसको calculate किए तो actual number of transaction where meat and vegetable दोनों साथ purchase किया गया थे that is 200, अब है total number of transaction वो आपको पता है 1000 वहीं पर into fraction of time meat was पर जाने कि कितने बाद meat purchase किया गया था तो just 400 times, तो आपको क्या करना है, sorry 300 times तो 300 divided by 1000 दूसरा into fraction of time vegetables were purchased, कितनी बाद vegetable purchase किया गया थे 400 times, 400 divided by 1000 आपका आजाएगा 0.40 तो अब आपको इसको solve कर लेना और आपका point solve करने पाद आजाएगा 1.67 तो यहाँ पे आप देखेंगे कि affinity क्या है, यानि कि जो lift आया है वो 1 से जाता है यानि कि यहाँ पे probability है, इस चीज के ज़्यादा chances है कि vegetable के साथ meat भी purchase किया जाता है यानि कि दोनों को एक साथ purchase किया जा सकता है, तो अब आपको अपने layout को, store layout को इस तरीके से प्लान करना है कि vegetable जहाँ रखा है, वहीं पे आसपास meat भी रखा हो, जिससे कि जो vegetable लेने आये, तो वो meat भी purchase कर ले क्योंकि दोनों के affinity, दोनों की lift जो है वो 1 से जाता है, तो इस तरीके से जो है आप compute कर सकते हैं, 2-way lift, wish you all the best, keep watching